Hello everyone, welcome to Doubtnut and welcome to your IT class. तो बच्चों मेरा नाम है आकर्ष और मैं आपका कंप्यूटर एजुकेटर। तो बच्चों आज मैं यूनिट फोर जो हमारी Entrepreneurial Skills उस पे Theory Based Questions लेके आया हूं कि लास्ट प्रीवियस क्लास में हमने क्या किया, ये यूनिट को कंप्लीट किया, उस यूनिट पे बेस्ड क्वेश्चंस लेके आया हूं जो कि आपके बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और इसी तरह से बोर्ड के अंदर क्वेश्चन फ्रेम होंगे। ठीक है, अगर आज का सेशंस के जो क्वेश्चन है आपने अगर समझ लिए उनको अच्छे से तो आपकी ये यूनिट पूरे से अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगी और आप इस यूनिट से आया हुआ कोई भी क्वेश्चन अच्छे से उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं अपने एग्जाम के अंदर। तो चलिए देखते हैं किस तरह से क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं और किस तरह से आपको अपनी लैंग्वेज में लिखना है और चीजों को समझ के अच्छे से लिखना है। चलिए तो बात करेंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चन की, क्योंकि पेपर हमारा सब्जेक्टिव होने वाला है। तो हमने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं कि सबसे पहला जो क्वेश्चन हमारा आता है कि अगर इस डेफिनेशन में पूछा जाए कि what does entrepreneur do, तो एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो आपको ये सिंपल सी डेफिनेशन लिख सकते हैं कि एंटरप्रेन्योर वो पर्सन होता है जो कि क्या करता है, बिजनेस को डेवलप करता है। ठीक है, entrepreneur is an person who starts run their own business. वो अपने सेल्फ वर्क मतलब सेल्फ बिजनेस या बिजनेस पे काम करते हैं। ठीक है, they may run a business, this is the part of the franchise और क्रिएट एंटायरली न्यू कंपनी। तो वो क्या करते हैं एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योर अपने आइडिया, अपने इनोवेशन के थ्रू या क्रिएटिविटी के थ्रू एक बिजनेस बनाते हैं, एक न्यू बिजनेस क्रिएट करते हैं और इस कंपनी बनाते हैं। ठीक है, तो ये आप बोल सकते हैं कि एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं। फिर दूसरी डेफिनेशन क्या आती है, डिफाइन द टर्म एंटरप्रेन्योरशिप। अगर आपसे एग्जाम के अंदर पूछा जाए कि एंटरप्रेन्योरशिप टर्म को डिफाइन करो तो आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि entrepreneurship is the act of creating business और business while building, scaling and generate profit. तो एंटरप्रेन्योरशिप है क्या? एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब है कि हम बिजनेस क्रिएट कर रहे हैं और उससे क्या जनरेट कर रहे हैं, प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं। तो entrepreneurship, the modern, the more modern entrepreneurship definition is also about transforming the world by solving problems. तो देखिए हमने एक बात करी थी कि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो क्या करते हैं, अपने बिजनेस के थ्रू बहुत सारी लोगों की जो सोसाइटी में प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो एंटरप्रेन्योरशिप यही टर्म है कि आप क्या कर रहे हैं, बिजनेस को डेवलप कर रहे हैं और उसके थ्रू कुछ प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं और आप सोसाइटी की प्रॉब्लम भी क्या कर रहे हैं, सॉल्व कर रहे हैं। तो अगर एग्जाम के अंदर इस तरह से क्वेश्चन फ्रेम हो तो आप इस तरह की लैंग्वेज को क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, समझ गए होंगे। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, list the ways in which entrepreneur affect societies. मतलब कि आपको पॉइंट्स लिखने हैं या आप पॉइंट्स में लिख सकते हैं कि आप ये बताएंगे कि एंटरप्रेन्योर्स कैसे सोसाइटी को, एंटरप्रेन्योर्स कैसे सोसाइटी को अफेक्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे कुछ पॉइंट को डिफाइन कर रखा है। ठीक है, कुछ पॉइंट को डिफाइन कर रखा है कि जैसे पहला पॉइंट है फुलफिल कस्टमर नीड। तो देखिए मार्केट में कस्टमर की रिक्वायरमेंट क्या है, क्या नीड है, ठीक है, ये सोसाइटी को अफेक्ट करते हैं एंटरप्रेन्योर इस तरह से।
Entrepreneur find what people want, कि क्या चाहिए। एंटरप्रेन्योर ये बात को ध्यान रखते हैं कि जब भी वो कोई बिजनेस या कोई कंपनी बना रहे होते हैं तो पीपल को नीड क्या है, रिक्वायरमेंट क्या है कस्टमर्स की, उसको ध्यान रखते हैं। Then they they use their creativity to come up with a business idea that will meet the demand. तब वो क्या करते हैं, एक बिजनेस आइडिया के थ्रू क्या करते हैं, कस्टमर्स की नीड को पूरा करते हैं। तो इससे क्या हो रहा है कि जब कोई भी बिजनेस स्टार्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं वो कस्टमर की नीड्स को पूरा कर रहा है, तो वो सोसाइटी को में भी अफेक्ट कर रहा है, ठीक है, सोसाइटी में भी अफेक्ट कर रहा है। अगर मैं एग्जांपल को लूं तो आजकल बहुत सारी ऐसी <clears throat> कंपनियां हैं, ऐप है जो कि ग्रोसरी आपको डिलीवर कर रही हैं टेन मिनट्स फाइव मिनट्स के अंदर, ठीक है। तो ये क्या एक आइडिया है, क्रिएटिव बिजनेस का आइडिया कि जिसके थ्रू हम लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। मतलब लोगों को बाहर जाके ग्रोसरी लाने की जरूरत नहीं है, उनके घर पे बैठे बैठे क्या आ जाएगी, ग्रोसरीज आ जाएंगी। सिर्फ आपको अपने मोबाइल के थ्रू, एप्लीकेशन के थ्रू ग्रोसरीज बुक करनी है और पेमेंट करनी है, वो सारी ग्रोसरीज आपके घर पे डिलीवर हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं ये सोसाइटी में इफेक्ट डाल रही है। तो एंटरप्रेन्योर इस बात का ध्यान रखते हैं कि कस्टमर की नीड क्या है, क्या रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग बिजनेस आइडिया कम अप लाते हैं और क्या करते हैं, यूजर की डिमांड या कस्टमर की डिमांड्स को पूरा करते हैं। फिर लोकल मटेरियल्स, भाई बिल्कुल कि वो क्या करते हैं, जब जो लोकल लोकल मटेरियल्स का यूज करते हैं तो उससे क्या होता है, सोसाइटी में इफेक्ट आता है कि मान लीजिए मार्केट के अंदर बहुत सारे लोग हैं जो रॉ मटेरियल एंटरप्रेन्योर्स को प्रोवाइड कर सकते हैं, तो क्या करेंगे एंटरप्रेन्योर, अगर वो लोकल मटेरियल्स को यूज करेंगे तो और भी लोग ग्रो करेंगे सोसाइटी के अंदर, और भी लोगों बिजनेस करेंगे, तो इससे क्या होगा कि सोसाइटी ग्रो होगी। जब लोग ग्रो होंगे तो जॉब क्रिएशन हो जाएगा, ठीक है, जॉब क्रिएट होगा सोसाइटी में अंदर, तो क्या होगा कि सोसाइटी को ये कहीं ना कहीं अफेक्ट करते हैं। क्रिएट जॉब, बिल्कुल बात है कि जब एंटरप्रेन्योर बिजनेस रन करते हैं तो उसके थ्रू क्या होता है, जॉब क्रिएट्स होती है मार्केट में, बिल्कुल सिंपल बात है। जब कोई भी बिजनेस रन होता है तो उस बिजनेस के अंदर कई सारे काम होते हैं, कई सारे काम होते हैं, तो उस काम करने के लिए लोग चाहिए होते हैं कि जिसके थ्रू वो लोग काम करेंगे, तो इससे मतलब क्या है, जॉब क्रिएट होगी मार्केट के अंदर। तो एंटरप्रेन्योर कहीं ना कहीं सोसाइटी को अफेक्ट डाल रहे हैं, ठीक है, जॉब्स का क्रिएशन भी कर रहे हैं। इंप्रूव्ड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, बिल्कुल कि भाई लोगों का बिजनेस के थ्रू, ठीक है, क्या कर रहे हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा रहे हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा रहे हैं। जैसे कि यहां बात करें, when entrepreneur sells product like tractor, mobile phone, mobile phone service, it's help people life more comfortable life. बिल्कुल कि भाई जब कुछ एंटरप्रेन्योर्स ऐसे प्रोडक्ट बनाते हैं जिसके थ्रू क्या हो जाता है, लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड में चेंजमेंट आ जाता है, लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड में चेंजमेंट आ जाता है। जैसे कि हमारा मोबाइल फोन की बात करें तो मार्केट के अंदर बहुत सारे स्मार्टफोन्स हैं और हर स्मार्टफोन के अंदर कुछ ना कुछ फीचर्स हैं, तो उस फीचर्स को यूज करके लोग क्या कर रहे हैं, अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। तो एक लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ रहा है सोसाइटी के अंदर लोगों का, तो एंटरप्रेन्योर्स इस तरह से सोसाइटी को भी अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट थे, आप इनको याद रख सकते हैं और आप इनको एग्जाम के अंदर लिख सकते हैं अगर इस तरह से पूछा जाए।
और भी पॉइंट हो सकते हैं, बट हमने यहाँ पे कुछ मोस्ट कॉमन पॉइंट्स की बात करी है जो कि आप एग्जाम में लिख सकते हैं। अगर आप एग्जाम के अंदर ऐसे ही पॉइंट लिखोगे तो आपके मार्क्स कट नहीं होंगे, पूरे अच्छे मार्क मिलेंगे, ठीक है, टेंशन लेने की बात नहीं है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, write the important function of entrepreneur. आप एंटरप्रेन्योर के फंक्शंस लिख सकते हैं, हमने बात करी थी यूनिट के अंदर के एंटरप्रेन्योर के क्या क्या फंक्शंस होते हैं। तो चलिए इस क्वेश्चन में मैंने कैसे लिखे हैं देखिएगा। सबसे पहला फंक्शन क्या होता है, डिसीजन मेकिंग। एंटरप्रेन्योर हमेशा डिसीजन मेक करते हैं कि वो अपने बिजनेस के लिए डिसीजन लेते हैं कि क्या करना चाहिए, कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए और कहां से करना चाहिए। तो एंटरप्रेन्योर क्या करते हैं, डिसीजन मेकिंग के पार्ट में होते हैं, तो वो उनका फंक्शन है। मैनेजमेंट कंट्रोल, अपने बिजनेस को पूरा कंट्रोल करते हैं एंटरप्रेन्योर्स, तो मैनेजमेंट भी देखते हैं बिजनेस का, तो भी इनका फंक्शन है। डिवीजन ऑफ इनकम, अब वो बिजनेस के अंदर जो पैसा है उस पैसे को कितने पार्ट में कहां कहां पैसे का यूज होना है, किस डिपार्टमेंट में कितना पैसा लगाना है, किस डिपार्टमेंट के अंदर कितना पैसा लगाना है बिजनेस में, तो वो भी ये भी करते हैं, तो ये भी इनका फंक्शन होता है, division of income. Risk taking and uncertainty bearing, ठीक है, risk taking and uncertainty bearing मतलब रिस्क भी लेते हैं अपने बिजनेस के लिए, और हो सकता है कि कुछ रिस्क की वजह से कुछ बिजनेस डाउन भी हो सकता है, कुछ लॉस भी हो सकता है, तो उस लॉस को बियर भी करते हैं, उस लॉस को क्या करते हैं, बियर भी करते हैं। तो रिस्क टेकिंग भी एंटरप्रेन्योर के फंक्शन होते हैं और अनसर्टेनिटी बियरिंग, ठीक है, तो कुछ लॉस को भी बियर कर सकते हैं वो, क्योंकि बिजनेस में लॉस हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, तो रिस्क लेना भी एंटरप्रेन्योर के फंक्शन में आता है। इनोवेशन, और अपने बिजनेस में नई नई इनोवेशन के थ्रू, नई नई क्रिएटिविटी के थ्रू क्या करते हैं वो अपने बिजनेस को ग्रो करते हैं। तो ये सारे फंक्शंस आप लिख सकते हैं अगर आपसे एग्जाम के अंदर पूछा जाए कि राइट द इंपॉर्टेंट फंक्शंस, तो आप ये सारे फंक्शंस यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है, write some qualities of entrepreneur. आपने पढ़ी है, बहुत सारी क्वालिटीज है, हम कुछ मोस्ट कॉमन क्वालिटीज की बात करेंगे। सबसे पहले जो एंटरप्रेन्योर होते हैं वो सेल्फ डिसिप्लिन होते हैं, बिल्कुल ठीक है। एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के लिए सबसे पहली चीज क्या है, सेल्फ डिसिप्लिन। डिसिप्लिन होना बहुत ज्यादा जरूरी है। This is the one of the most essential characteristics of successful entrepreneur. जो एंटरप्रेन्योर सबसे ज्यादा सक्सेसफुल है वो कहीं ना कहीं डिसिप्लिन होंगे, क्योंकि अपने काम को लेके, अपने बिजनेस को लेके डिसिप्लिन होना पड़ता है, तभी आप लाइफ में सक्सेस होते हैं। इनिशिएटिव, आइडेंटिफाइंग अपॉर्चुनिटीज, भैया क्वालिटीज क्या है कि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो हमेशा अपॉर्चुनिटीज को क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं और हमेशा इनिशिएटिव लेते हैं किसी भी काम में, ठीक है। वो क्या करते हैं, जो अपॉर्चुनिटीज मार्केट में डेवलप हो रही है उनको आइडेंटिफाई करके इनिशिएटिव लेते हैं और बिजनेस को रन करते हैं। They never give up, बिल्कुल एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं वो कभी गिव अप नहीं करते। कुछ भी होता है बिजनेस के अंदर, लॉस होता है या वो रिस्क लेते हैं, किसी वजह से प्रॉब्लम होती है, तो वो उस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट भी करते हैं और क्या करते हैं, मानते हैं कि वो गिव अप नहीं करेंगे, आगे चल के वो बिजनेस में और भी आगे कोशिश करते रहेंगे। लीडरशिप क्वालिटीज भी होती हैं एंटरप्रेन्योर के अंदर कि वो अपने बिजनेस को लीड करते हैं, अपने पूरे बिजनेस के अंदर जितने लोग हैं उनको लीड करते हैं, ठीक है, सही ट्रैक पे कि कैसे बिजनेस को रन कराना है, तो लीडरशिप क्वालिटीज भी होती हैं। One of the most important characteristic of entrepreneur in the ability to lead. बिल्कुल हर एंटरप्रेन्योर क्या होगा, एक लीडर जरूर होता है, क्योंकि उसको अपने बिजनेस को लीड करना है, रन करना है और लोगों को गाइड करना है कि कैसे कैसे काम होगा, ठीक है। तो लीडर क्वालिटी भी होती है, लीडरशिप की क्वालिटीज भी होती हैं और विजन भी होता है कि आफ्टर कि उन्होंने कुछ नया बिजनेस स्टार्ट किया, आफ्टर फाइव ईयर टेन ईयर वो अपने बिजनेस को कहाँ देखना चाहते हैं, कितना ग्रो होता होते हुए देखना चाहते हैं। तो ये क्वालिटीज भी होती है, विजन भी होता है, विजनरी होती है, मतलब कि अपने बिजनेस को ग्रो करने की पावर होती है और अपने बिजनेस को आफ्टर फाइव ईयर आफ्टर टेन ईयर वो किस किस लेवल पे देखना चाहते हैं, ठीक है। तो entrepreneurs who are truly blazing new trails always have been vision in mind, और इनके दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ इनोवेशन, क्रिएटिव विजन होता है अपने बिजनेस को लेके। तो these all are the qualities of entrepreneur. तो you can write in exam if, ठीक है, अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन आता है। चलिए now write some myth about the entrepreneurship. तो हमने मिथ की बात करी थी यूनिट के अंदर कि मिथ क्या है, ठीक है, हमने मिथ की बात करी थी, तो हमने यहाँ पे कुछ मिथ लिखे हुए हैं। तो एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन बनेंगे कि entrepreneurs are born that way. जरूरी नहीं होता कि एंटरप्रेन्योर जो है वो बॉर्न हो, ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई जो बॉर्न हुआ है वो एंटरप्रेन्योर बनेगा आगे चल के, ऐसा कहीं भी रूल्स नहीं है, या ये सब मिथ है, मिसकंसेप्शन है, ठीक है। एंटरप्रेन्योर कोई भी बन सकता है, कोई भी बन सकता है। They are only required is a good idea. जरूरी नहीं है कि एंटरप्रेन्योर बनने के लिए हमेशा एक अच्छे आइडिया की जरूरत हो या स्पेशल या यूनिक आइडिया की जरूरत हो, ऐसा नहीं है। आपके पास कुछ एग्जिस्टिंग आइडिया भी जो मार्केट में चल रहा है, बट आप उसको किस तरह से मार्केट के अंदर रिप्रेजेंट करते हो वो चीज मैटर करती है। जरूरी नहीं है कि हर चीज यूनिक हो वही रन करेगी, ऐसा नहीं है। आप उसको मार्केट में किस तरह से रिप्रेजेंट करते हो, किस तरह से मार्केट के अंदर कॉम्पिटिट करते हो, वो डिपेंड करता है, ठीक है। ये मिसकंसेप्शन है। Launching company quickly leads to wealth. ऐसा नहीं है कि आज आपने बिजनेस खोला और आपको दो मंथ के अंदर आप उससे रेवेन्यू जनरेट करने लगोगे, आप पैसे प्रॉफिट बनाने लगोगे। तो ये भी मिथ है कि लोग, कुछ लोग कहते हैं कि एंटरप्रेन्योर क्या है, बिजनेस करोगे आज नहीं आज करोगे कल पैसे कमाने लगोगे, ऐसा नहीं। It may be take time, ठीक है, कि वन ईयर हो सकता है, टू ईयर हो सकता है आपके बिजनेस को ग्रो होने में। तो ये भी मिसकंसेप्शन है कि जैसे कंपनी आज लॉन्च करी कल आपको क्या मिलने लगेगा, रेवेन्यू नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। इट टेक्स टाइम, ठीक है।
Only money motivates employ, ये भी मिसकंसेप्शन है कि भाई जो एम्प्लॉयज है, अगर आपकी लेट सपोज कंपनी है, ठीक है, आप अपनी कंपनी रन कर रहे हैं, आपकी कंपनी के अंदर कई सारे एम्प्लॉयज काम कर रहे होंगे, तो उन्हें मोटिवेट करने के लिए जरूरी नहीं है कि आप उनकी सैलरी इंक्रीज कर रहे हैं या आप उन्हें इंसेंटिव दे रहे हैं या बोनस दे रहे हैं। तो उनको मोटिवेट करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। ओनली ऐसा नहीं कि पैसे के थ्रू ही मोटिवेट किया जा सकता है, मोटिवेट करने के बहुत सारे वेज हैं, ठीक। तो ये भी मिसकंसेप्शन है, ये भी मिथ है। Entrepreneurs have a limited dedication, ये भी एक मिथ है कि एंटरप्रेन्योर्स में डेडिकेशन बहुत कम होती है, ऐसा नहीं है, उनमें डेडिकेशन बहुत ज्यादा होती है। तो ये मिथ बनाए गए हैं कि जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं कि भाई उनमें डेडिकेशन नाम की कोई चीज नहीं होती, एक बार बिजनेस रन कर गया फिर उसके बाद वो बैठ जाते हैं, ऐसा नहीं है। तो डेडिकेशन होता है, तो ये मिथ है सारे। तो आप एग्जाम में इन मिथ को लिख सकते हैं कि अगर आपसे मिथ पूछे जाए कि एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में मिथ क्या क्या है। क्लियर? सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, और ये सेशन कंप्लीट कर लोगे तो तुम्हें और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और कहीं जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। Now write the difference between entrepreneur and wage, wage employer. Entrepreneur और वेज एम्प्लॉयर के बीच का डिफरेंस करते हैं, चलिए जानते हैं क्या क्या डिफरेंस है। देखिए अगर हम यहां बात करें entrepreneurs, entrepreneurs make own plans, बिल्कुल सही बात है कि एंटरप्रेन्योर अपना प्लान बनाते हैं, अपना बिजनेस बनाते हैं। क्रिएटिव एक्टिविटी है, बिल्कुल हमेशा क्रिएटिव रहते हैं, इनोवेटिव रहते हैं कि जिसके थ्रू उनका बिजनेस और डेवलप करे। Customer needs for making profit, for use personal knowledge and interest to make money for oneself. बिल्कुल कि ये क्या करते हैं कि ये कस्टमर की नीड को पता लगाते हैं कि कस्टमर की नीड क्या है, उसके अकॉर्डिंग बिजनेस आइडियाज को डेवलप करते हैं और उससे प्रॉफिट बनाते हैं खुद के लिए, ठीक है, खुद के लिए। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है ये, ये एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, ठीक। तो ये बात है एंटरप्रेन्योर्स की। वेज एम्प्लॉय कौन होता है, जो कि क्या किसी एक कंपनी में काम करता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है, वो एक वेज एम्प्लॉय होता है। तो उसको कंपनी के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है, तो फॉलो इंस्ट्रक्शन, रूटीन जॉब करनी पड़ती है, अर्निंग फिक्स्ड होती है, बिल्कुल अर्निंग फिक्स्ड होती है, डज नॉट क्रिएट वेल्थ, बिल्कुल ज्यादा पैसे नहीं करा, कमा सकते, बिल्कुल कि जॉब के थ्रू आप ज्यादा चीजें नहीं कर सकते, ज्यादा पैसे नहीं कमा सकते, आप बहुत ज्यादा वेल्थ नहीं कमा सकते। तो ये वेज एम्प्लॉयमेंट में और एंटरप्रेन्योर में डिफरेंस है। तो इसको हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी बोल सकते हैं, इसको हम सेल्फ, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी बोल सकते हैं। तो एग्जाम में ऐसे डिफरेंस पूछे जा सकते हैं कि write the difference between entrepreneur and wage employer. तो ये पॉइंट्स आप डिफाइन कर सकते हैं वहां पे, ऐसे इस तरह से लिख सकते हैं। चलिए, तो इट्स क्लियर, बहुत ही सिंपल है ये पॉइंट्स, ये क्वेश्चंस।
अब बात करते हैं why entrepreneurship is considered a good career option. आज के टाइम पे जो एंटरप्रेन्योरशिप है बेटा वो बहुत ज्यादा एक, एक अच्छे करियर ऑप्शन की तरह देखा जा रहा है, एक अच्छे करियर ऑप्शन की तरह देखा जा रहा है। कुछ लोग आजकल जॉब नहीं करना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, बिजनेस बनाना चाहते हैं उसके थ्रू। तो एक एंटरप्रेन्योरशिप है, जो एंटरप्रेन्योर है उसको एक करियर ऑप्शन के थ्रू भी देखा जा रहा है आज के मॉडर्न टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहां पे कुछ पॉइंट के थ्रू हमने इस बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है कि it promotes innovation to find new solution to existing and emerging demands. बिल्कुल, जो डिमांड्स मार्केट के अंदर हैं, जो एग्जिस्टिंग डिमांड्स है, जो इमर्जिंग डिमांड्स है, मतलब जो मार्केट में डिमांड्स ग्रो हो रही हैं या डिमांड जो पहले से मार्केट के अंदर है, उनको प्रमोट करना, ठीक है, उनको प्रमोट करना, उनके लिए नया सॉल्यूशन पाना, ठीक है, एक एंटरप्रेन्योर का एक काम है। तो entrepreneur as a career option देखता है कि मार्केट में जो राइजिंग डिमांड है, जो इमर्जिंग डिमांड्स हैं और जो एग्जिस्टिंग डिमांड्स है, उसको किस तरह से बिजनेस में कन्वर्ट किया जा सकता है, किस तरह से बिजनेस में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो इसलिए लोग एंटरप्रेन्योरशिप को एज अ करियर ऑप्शन देख रहे हैं, as a good career option देख रहे हैं। It's provide a greater opportunity for the wealth creation. बिल्कुल, पैसा कमाने के लिए एंटरप्रेन्योरशिप ज्यादा अच्छी चीज है। अगर आपको बहुत ज्यादा पैसा कमाना है तो एंटरप्रेन्योरशिप मतलब बिजनेस बन, एंटरप्रेन्योर बन के या बिजनेस डेवलप करके आप पैसे कमा सकते हैं फॉर सेल्फ, अपने आप के लिए, वेल्थ फॉर सेल्फ, ठीक है, एंड सोसाइटी एनीथिंग एल्स। देखिए एंटरप्रेन्योर की वजह से क्या होता है, जब बिजनेस डेवलप हो रहा है मार्केट में तो एंटरप्रेन्योर सोसाइटी को तो अफेक्ट कर रहे हैं और उससे सोसाइटी भी ग्रो हो रही है, उससे सोसाइटी भी ग्रो हो रही है। तो कुछ, कुछ एंटरप्रेन्योर्स ऐसे होते हैं जो कि अपने लिए भी सोचते हैं कि वो भी ग्रो हो और साथ साथ सोसाइटी में लोगों को भी ग्रो करें, ठीक है। तो इसलिए भी करियर का गुड ऑप्शन की तरह एंटरप्रेन्योरशिप को देखा जा रहा है आज के मॉडर्न टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। Job opportunities are limited in the market, ये भी हो सकता है कि भाई आज के टाइम पे बहुत सारे लोग यूथ हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग पढ़ लिख गए हैं, बहुत सारे लोग ग्रेजुएट हो गए हैं और मार्केट में अपॉर्चुनिटी कम हो चुकी है, जॉब अपॉर्चुनिटी कम हो चुकी है, तो लोग एंटरप्रेन्योरशिप को एज अ करियर ऑप्शन को भी देखने लगे हैं। तो आप ये पॉइंट्स एक्सप्लेन कर सकते हैं कि क्यों करियर ऑप्शन के थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप को आज के मॉडर्न टाइम में देखा जा रहा है, ठीक है स्टूडेंट्स, बहुत ही सिंपल है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये नाइन्थ वाला क्वेश्चन, इसमें ट्रू और फॉल्स है, कुछ स्टेटमेंट दी है और आपको उसके अकॉर्डिंग क्या करना है बेटा, ट्रू और फॉल्स बताना है कि ये बात सच है कि गलत है, ठीक है, ये बात ट्रू है कि फॉल्स है। यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दी गई है, तो एग्जाम के अंदर इस तरह से भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आपको इनमें भी ध्यान देना है, ठीक है, इनमें भी ध्यान देना है।
चलो, तो सबसे पहली स्टेटमेंट क्या आती है ट्रू फॉल्स में? Entrepreneur who do not have a innovative idea can not succeed. ऐसा कहीं लिखा है? कहीं रूल बुक नहीं है, मिथ है कि ये फॉल्स बिलीफ है कि जो एंटरप्रेन्योर के पास कोई इनोवेटिव आइडिया या मतलब कोई यूनिक कोई क्रिएटिव आइडिया नहीं है होता तो वो सक्सेस नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है। मार्केट के अंदर मल्टीपल बिजनेस रन हो रहे हैं एक ही सेक्टर के अंदर, ठीक है, एक ही फील्ड के अंदर मल्टीपल बिजनेस रन हो रहे हैं और कई सारे बिजनेस तो बिल्कुल साइमल्टेनियसली बिल्कुल प्रॉपर ग्रोथ में है। तो ऐसा कहीं भी नहीं लिखा है। तो ये स्टेटमेंट हम फॉल्स बोलेंगे क्योंकि ऐसा नहीं है कि एंटरप्रेन्योरशिप के लिए या एंटरप्रेन्योर बनने के लिए हमेशा आपके पास यूनिक या स्पेशल आइडिया होना चाहिए, उसकी वजह से ही सक्सेस कर सकते हो, ऐसा नहीं है। तो ये फॉल्स बिलीफ है, तो हम यहाँ पे फॉल्स लिखेंगे, ठीक है, फॉल्स कहेंगे। Entrepreneur exhibit high risk taking ability but they make calculative risk. बिल्कुल कि एंटरप्रेन्योर्स क्या होते हैं, वो रिस्क लेने में आगे होते हैं, मतलब हाई रिस्क लेते हैं और कैलकुलेटिव रिस्क लेते हैं, मतलब चीजों को बड़े ही ध्यान से समझ के, ठीक है, कैलकुलेटिव रिस्क लेते हैं। तो ये बात जो स्टेटमेंट है यहाँ पे बेटा ट्रू होगी एंटरप्रेन्योर्स के बारे में, तो ये स्टेटमेंट को हम बोलेंगे ट्रू क्योंकि वो रिस्क टेकिंग तो होते हैं, रिस्क तो लेते हैं अपने बिजनेस के लिए और बड़ा कैलकुलेटिव रिस्क लेते हैं, ठीक है, तो इस बात को हम बोलेंगे true. Success in entrepreneur is mainly about keeping a business sustainable and float. बिल्कुल कि बिजनेस को प्रॉपरली फंक्शन में रखना, ठीक है, बिजनेस को प्रॉपरली फंक्शन में रखना और एक फ्लो में रखना, ठीक है, कि मार्केट में क्या ग्रोथ करते जाना, लगातार ग्रोथ करते जाना, तो वह सक्सेसफुल बोलते हैं। उसी को हम बोलते हैं एंटरप्रेन्योरशिप क्या हो रही है, सक्सेसफुल हो रही है। कि आपने कोई बिजनेस खोला और आपका बिजनेस बिल्कुल फ्लो में है और धीरे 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 आप ग्रोथ कर रहे हैं, तो इट मींस आप एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के स्टेज पे आ रहे हैं, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी बच्चे क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी, ठीक। Nothing matter more than a business idea, बिल्कुल कुछ मैटर नहीं करता, एक बिजनेस का आइडिया जरूर मैटर करता है, ठीक है। नहीं <clears throat> देखिए, एंड ये बात बोली ये फॉल्स होगी क्योंकि देखिए क्या है कि हमने ये बात करी थी एंटरप्रेन्योर्स की बहुत सारी क्वालिटीज है, बहुत सारे फंक्शंस है, ठीक है, वो फंक्शंस को मिला के ही वो एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनते हैं। जरूरी नहीं है कि आपके पास एक अच्छा बिजनेस आइडिया है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपके पास एक बिजनेस आइडिया तो है बट आपने उसको कभी मार्केट में रन नहीं किया, कभी आपने उस पर इनिशिएटिव नहीं लिया, कभी कोई इनोवेटिव तरीके से उसको आगे नहीं बढ़ाया। तो जरूरी नहीं है कि बिजनेस रन करने के लिए सिर्फ एक आइडिया ही जरूरी है। आइडिया आपके पास है मगर आपने उसको इंप्लीमेंट नहीं किया तो आप कहां पे हुए, आपने कोई एंटरप्रेन्योर नहीं बनोगे, कोई बिजनेस रन नहीं करेगा, ठीक है। तो यहां लिखा है nothing matters more than a business idea, तो हर चीज मैटर करती है एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर, बिजनेस के अंदर हर चीज मैटर करती है। जरूरी नहीं कि सिर्फ एक आइडिया ही मैटर करे कि आइडिया लेके आ गए हो और आपका बिजनेस चल जाएगा, ऐसा नहीं है। तो ये फॉल्स है, ये स्टेटमेंट को हम बोलेंगे फॉल्स, क्यों यहां पे ये बोल रहा है कि सिर्फ बिजनेस आइडिया ही काफी है, नहीं, ऐसा नहीं कि बिजनेस आइडिया ही काफी है, सारी चीजें ही मल्टीपल चीजें हैं, बहुत सारी चीजें एक साथ काम करेंगी तभी आप एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर और एक सक्सेसफुल कंपनी बना पाएंगे।
One can acquire and develop entrepreneurial skills, बिल्कुल कोई भी बॉर्न एंटरप्रेन्योर नहीं होता, सब यहीं पे आके सीखते हैं, तो वो स्किल्स एक्वायर कर सकते हैं और सीख सकते हैं Entrepreneurial Skills. तो ये बात भी बच्चे क्या है, ट्रू है कि कोई भी डेवलप कर सकता है अपने अंदर Entrepreneurial Skills, ठीक है। जो बात बोलेंगे तो ये है बेटा true. Entrepreneurship is the process of constant learning, बिल्कुल। तो एंटरप्रेन्योरशिप के प्रोसेस में आप थ्रू आउट द लर्निंग में रहते हैं, आप हमेशा सीखते रहते हैं कांस्टेंट, क्योंकि ओवर अ टाइम मार्केट बदलता है तो आपको नए आइडियाज के साथ आना पड़ता है, नई क्रिएटिविटी के साथ अपने मार्केट में प्रोडक्ट लॉन्च करने पड़ते हैं। तो ओवर अ टाइम आप कांस्टेंट लर्निंग में रहते हैं, क्योंकि हर एक टाइम पे मार्केट बदलता है, मार्केट में कुछ बूम आते हैं, कुछ डाउन आते हैं, अप डाउन होता रहता है, तो आप कांस्टेंट लर्निंग के प्रोसेस में रहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर। तो ये बात भी बच्चे यहाँ पे ट्रू है, ठीक है। Entrepreneurs can create a job in the market, बिल्कुल <coughs> कि एंटरप्रेन्योर्स जॉब क्रिएट करते हैं मार्केट के अंदर। अभी हमने बात करी थी सोसाइटी को इफेक्ट करते हैं और उससे जॉब क्रिएट होता है, ठीक है। जब कोई बिजनेस ओपन होता है मार्केट के अंदर नया, तो उस बिजनेस को रन कराने के लिए बहुत सारे लोगों की रिक्वायरमेंट होती है, तो जिसके थ्रू क्या होती है, मार्केट में जॉब क्रिएट होती है, तो लोग जॉब करते हैं। तो ये बात भी ट्रू हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चंस आपको समझ में आ जाएंगे कि एंटरप्रेन्योर्स के अंदर क्या-क्या चीजें होती हैं। तो आई थिंक ये आपको क्लियर होंगे। ये मिथ से कुछ, कुछ मिथ से कुछ सही बातें थी इसके अंदर, ठीक है। तो ट्रू फॉल्स की कंडीशन वाली ये स्टेटमेंट थी, क्लियर नाउ। अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। क्या क्वेश्चन है, name the term used for the false belief और ओपिनियन अबाउट समथिंग। किसी चीज के बारे में फॉल्स बिलीफ और किसी चीज के बारे में गलत चीजें, तो उस वर्ड को क्या बोलते हैं? नेम द टर्म, ठीक है। Name the term used for the false belief. False belief के को लिए क्या टर्म यूज किया जाता है? जब कोई भी चीज हम ये बोलते हैं फॉल्स बिलीफ के लिए क्या टर्म यूज करते हैं बच्चे? मिथ। क्या यूज करते हैं हम? मिथ। मिथ का मतलब क्या होता है? फॉल्स बिलीफ है, ठीक है। मिथ का मतलब है एक ऐसे बिलीफ है फॉल्स है, क्लियर, <clears throat> किसी चीज के बारे में, ठीक है। तो यहां पे आंसर होगा ये सिंगल वर्ड का आंसर था, सिर्फ टर्म बताना था आपको, तो मिथ आप बोल सकते हैं। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बच्चे कुछ क्वेश्चंस आते हैं, कुछ स्टोरी वाइज क्वेश्चंस आते हैं। आपको कुछ स्टोरी दी जाएंगी और उसके अकॉर्डिंग आपको कुछ सही ऑप्शंस बताने हैं। आपको कुछ स्टोरीज दी जाएंगी, उसके अकॉर्डिंग क्या स्टेटमेंट आएगी वो बतानी है। जैसे यहां पे है some stories of some entrepreneur tick the option for equality they are showing, ठीक है। आपको कुछ स्टोरी दी गई है, उसके अकॉर्डिंग कुछ ऑप्शंस दिए गए, तो वो आपको सही ऑप्शंस यहाँ पे बताने हैं। तो इससे इस प्रोसेस ये वाला क्वेश्चंस के थ्रू काफी अच्छी लर्निंग होगी आपकी। चलिए समझते हैं पहले क्या है।
Ravi's computer customer come to his store and start shouting. मतलब क्या है, रवि का एक स्टोर है, उस पर कस्टमर आता है और उसके ऊपर क्या करने लगता है, चिल्लाने लगता है जोर जोर से। At him he does not get angry, Ravi angry नहीं होता। He listens to what his customer is saying and he is. तो बताना है कि आपका, मान लीजिए आपका कोई बिजनेस है, आप एंटरप्रेन्योर हो, आपके पास कोई आता है, कोई कस्टमर आपके ऊपर चिल्लाने लगता है, ठीक है, वो किसी बात से आप पे एंग्री होता है, किसी बात से आपके लिए गुस्सा होता है, तो आप क्या करोगे? आप क्या करोगे? हार्ड वर्किंग हो, कॉन्फिडेंट हो, पेशेंट हो या प्रेइंग न्यू आइडियाज। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, एंटरप्रेन्योर क्या होते हैं, पेशेंट भी होते हैं, ठीक है, कि उनका कस्टमर को क्या प्रॉब्लम है वो सुनते हैं, ठीक है। तो यहां पे हम बात करेंगे तो बोलेंगे यहां पे ही इज वेरी पेशेंट। तो एंटरप्रेन्योर के अंदर ये क्वालिटीज होती हैं पेशेंट की, ठीक है, वो पेशेंस रखते हैं, वो पेशेंस रखते हैं, क्लियर। तो एंटरप्रेन्योर काफी पेशेंस वाले होते हैं। Next, Sushila decide to sell her company tyres in Sri Lanka. It it does not sell and she has a loss. उसको लॉस हो गया, उसकी कंपनी नहीं बिकी, ठीक है। She apologise to the people who work for her, जिसके लिए वो काम करती थी, तो जिसके लिए वो लोग काम करते तो उसने सबसे क्या माना, अपोलोजी मांगी। She says she will plan better next time, ठीक है, कि मान लीजिए आपकी कोई कंपनी थी, टायर कंपनी, आपने उस कंपनी के टायर बेचने चालू किए, बट आपको लॉस हो गया, तो आपके लिए जो काम लोग कर रहे थे आपने उन सबसे एक माफी मांगी कि अब अगली बार से ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है, नेक्स्ट टाइम इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। He will plan the, she will plan the better, वो अच्छे से प्लान करेगी, वो अच्छे से क्या करेगी, प्लानिंग करेगी बिजनेस को रन कराने के लिए। तो यहां पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, takes the responsibility of your mistake, thinking before making a decision, does not give up और क्रिएटिव। तो उसने यहां स्टेटमेंट आप पढ़ोगे, ठीक है, उसने क्या बोला, she apologise to the people who works for her, she says she will plan better next time. मतलब ऐसा नहीं हुआ कि <coughs> कि उसको, उसको बिजनेस में लॉस हो गया तो उसने गिव अप कर दिया कि नहीं यार मेरा बिजनेस लॉस हो गया, अब मैं बिजनेस नहीं चला सकती। तो उसने ये सोचा कि अगली बार जब मैं आऊंगी एक बेटर प्लान के साथ आऊंगी। तो उसने इस लॉस के थ्रू कुछ सीखा और, और डोंट गिव अप, मतलब गिव अप नहीं किया, शी डजेंट गिव अप। तो उसने गिव अप नहीं किया, उसने ये बोला कि नेक्स्ट टाइम जब भी वो आएगी तो एक बेटर प्लान के साथ आएगी जिसके थ्रू उसको लॉस ना हो। तो यहां बोलेंगे शी डजेंट गिव अप, ठीक है, शी डजेंट गिव अप, क्योंकि उसने लॉस को झेला और बेटा क्या किया, और ये बात को ध्यान रखा कि नेक्स्ट टाइम जब भी आएगी वो नेक्स्ट टाइम बेटर प्लान के साथ आएगी, ठीक है। तो कुछ स्टोरीज के थ्रू काम करने हैं। Now tick the correct option for the function that are entrepreneur is doing. यहां पे आपको कुछ स्टोरीज दी गई है, यहां पे भी स्टोरीज दी गई हैं जिसके थ्रू आपको करेक्ट ऑप्शन बताने हैं, ठीक है।
Ali has a diamond business factory, Ali has a diamond factory, he pays his employees on the first of every month. वो क्या करता है कि अली का एक डायमंड की फैक्ट्री है, वो अपने हर एम्प्लॉय को महीने की पहली तारीख में, मंथ की पहली तारीख को सारे पैसे मतलब उनको सैलरी दे देता है। तो क्या कर रहा है वो, creates a new business product या मैनेज द बिजनेस या टेक्स रिस्क। ठीक है कि आपकी कोई कंपनी, लेट सपोज आपकी कोई कंपनी है और आप अपने एम्प्लॉयज को हर मंथ के फर्स्ट तारीख को पे कर देते हो, ठीक है, उनकी सैलरी उनको पे कर देते हो, तो क्या कर रहे हो आप, बिजनेस को मैनेज कर रहे हो। तो मैनेज द बिजनेस, क्या कर रहे हैं, मैनेज द बिजनेस। ठीक है, Mary buys a bulb for her business. Mary ने क्या किया, अपने बिजनेस के लिए बल्ब बाय करे, कहां से, नोएडा से। She learns that bulbs are cheaper in the Faridabad. उसको यह पता चलता है कि फरीदाबाद में बल्ब जो है वो नोएडा से चीपर है, नोएडा से सस्ते हैं। So she decide to start buying bulb from there. तो उसने क्या सोचा कि नोएडा की वजह, नोएडा की जगह हम फरीदाबाद से क्या करते हैं, बल्ब को बाय करते हैं। फरीदाबाद की जगह, नोएडा की जगह फरीदाबाद से करते हैं, क्योंकि फरीदाबाद के अंदर बल्ब क्या है, चीपर है और नोएडा में थोड़े से महंगे हैं। तो उसने क्या किया, मेक्स डिसीजन, डिवाइड इनकम या टेक रिस्क। ठीक है, टेक टेक ठीक है, टेक्स रिस्क। क्या किया उसने, उसने क्या किया, डिसीजन बनाया कि भाई नोएडा के अंदर क्या किया उसने, क्या किया कि यार नोएडा के अंदर तो यार बल्ब महंगे मिल रहे हैं, बट फरीदाबाद के अंदर तो बड़े काफी चीपर रेट में है। तो उसने डिसीजन मेक किया कि अब वो बल्ब नोएडा से नहीं लेगी, वो फरीदाबाद से लेगी, फरीदाबाद में क्योंकि सस्ते बल्ब मिल रहे हैं। तो उसने क्या किया यहाँ पे डिसीजन मेकिंग की, तो मेक्स डिसीजन, ठीक है, makes decision. Now third story क्या है, Rehnuma. Rehnuma has a two people who works for her. Rehnuma के पास दो लोग हैं जो उसके लिए काम करते हैं। Every day she spend one hour with them to learn about what they have done that day. तो वो क्या करती है कि भाई तुम्हारे पास दो लोग हैं, मान लो तुम्हारे साथ दो लोग काम कर रहे हैं, तो तुम उनके साथ पूरे दिन में एक घंटे बैठ के पूछते हो उनसे कि तुम क्या काम किया आज पूरे दिन में, रिपोर्ट करते हो। ठीक है, आप उनसे उनकी रिपोर्ट मांगते हो, वर्किंग रिपोर्ट मांगते हो कि आज आपके एम्प्लॉयज ने पूरे दिन में क्या काम किया है। तो क्या कर रहे हो, creates a new product, divides income या मैनेज द बिजनेस। ठीक है, सिंपल सी बात है कि अगर आप किसी बिजनेस के अंदर हैं और आप अपनी एम्प्लॉयज का ट्रैक रखते हैं कि एक हमारा एम्प्लॉयज क्या काम कर रहा है, क्या काम नहीं कर रहा है, तो आप अपने बिजनेस को क्या कर रहे हैं यहाँ पे मैनेज कर रहे हैं बेटा। क्या कर रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं। ठीक है, मैनेज दी बिजनेस, क्योंकि बिजनेस के अंदर तो कई सारे लोग काम कर रहे होंगे, तो उनका ट्रैक भी रखना है कि कौन बंदा क्या काम कर रहा है, तो उसको मैनेजमेंट मैनेजमेंट में लाते हैं। तो क्या कर रहा है, मैनेज दी बिजनेस। तो रहनुमा क्या कर रही है, मैनेज कर रही है बिजनेस को। ठीक है बच्चों, चलिए ऐसे और क्वेश्चन आते हैं आगे। अब यहां पे स्टोरी दी गई है मिसकंसेप्शंस की है।
तीन स्टोरी दी गई है, आपको मैच करना है कि कौन सा मिसकंसेप्शन किसके लिए फिट होता है बेटर, ठीक है। ये स्टोरीज हैं और तीन मिसकंसेप्शंस हैं यहाँ पे, तो कौन सा मिसकंसेप्शन सबसे बेटर फिट होता है किस स्टोरी पे, तो हमें यहाँ पे मैच करना है। चलिए तो पढ़ते हैं। Ramu owns a large cloth shop, Ramu के पास क्या एक लार्ज क्लॉथ शॉप है। Shamu has a small store selling handmade saris. Shamu does not call himself entrepreneur. क्या बताइए, ये बात मैच है कि Ramu owns a large cloth और Shamu has a small store, ठीक है। तो क्या वो अपने आप को एंटरप्रेन्योर नहीं बोल सकता इस बात को कि एंटरप्रेन्योर होने के लिए तो ऐसा तो नहीं है बहुत बड़ा बिजनेस चाहिए। मिसकंसेप्शन है कि ऐसा नहीं छोटा बिजनेस भी एंटरप्रेन्योर एंटरप्रेन्योरशिप है, ऐसा नहीं कि बहुत ही बड़ा बिजनेस चाहिए तभी आप अपने आप को एंटरप्रेन्योर बोल सकते हो। छोटे बिजनेस करने वाले लोग भी अपने आप को एंटरप्रेन्योर बोल सकते हैं। तो शामू भी क्या है, एंटरप्रेन्योर है, बट वो अपने आप को नहीं बोलता, तो मिसकंसेप्शन में है। शामू मिसकंसेप्शन में है कि उसके पास बिजनेस छोटा है तो वो एंटरप्रेन्योर नहीं होगा, ऐसा नहीं है। बिजनेस का कोई रेंज नहीं है कि बड़ा बिजनेस छोटा बिजनेस, वो एंटरप्रेन्योर जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कर रहा है, जो अपने लिए मनी मेक कर रहा है, वो सब एंटरप्रेन्योरशिप में। तो यहां पे हम मिसकंसेप्शन देखते हैं क्या है। Every business idea needs to be unique और स्पेशल, ठीक है। Entrepreneurs are not born not made, ये भी फिट नहीं होगा, ये दोनों फिट नहीं होंगे। A person need to have a big business to be called entrepreneur, ऐसा नहीं है कि पर्सन के पास बहुत ही ज्यादा बड़ा बिजनेस होना चाहिए तभी आप उसको एंटरप्रेन्योर बोल रहे हो। तो इसके लिए जो मैच करेंगे वो हम सी मैच करेंगे, ठीक है। इसको हम जो मैच करेंगे वो हम सी मैच करेंगे कि ये स्टोरी के थ्रू ये मिसकंसेप्शन बन रहा है, ठीक। Anna has a great idea, Anna के पास great idea for her website, she has a five thousand, she has she is waiting for twenty thousand more so that she can start. वो उसके पास पांच हजार है, वो बीस हजार के लिए वेट कर रही है, वो उसके पास ट्वेंटी थाउजेंड के लिए वेट कर रही है, ठीक है। तो वो सोच रही है कि जब मेरे पास इतने पैसे हो जाएंगे तब हम ये एंटरप्रेन्योर बन पाएंगे, ठीक है। ये सोच रही है कि जब मेरे पास इतने पैसे होंगे तभी हम काम स्टार्ट करेंगे, ऐसा नहीं है। तो आना की बात में ये दिमाग में ये बात नहीं है, क्योंकि जो एंटरप्रेन्योर होते हैं वो सेल्फ मेड होते हैं, ना कि बॉर्न होते हैं। कि नहीं, ऐसा नहीं कि आप जैसे ही बॉर्न होते हैं, ब्रॉटअप होते हैं तो आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं, नहीं। तो उसके अंदर ये मिसकंसेप्शन है कि हमें क्या करना पड़ेगा, एंटरप्रेन्योर जो होते हैं वो बॉर्न होते हैं, ठीक है। तो यहां पे इसके लिए मिसकंसेप्शन क्या होगा, ये होगा कि entrepreneurs are born not made, ठीक है, ठीक है। तो मिसकंसेप्शन में है कि उनको लगता है कि एंटरप्रेन्योर जो होते हैं वो बॉर्न होते हैं, नॉट मेड होते हैं। भैया एंटरप्रेन्योर बॉर्न नहीं होते, यहीं पे आके लोग सीखते हैं स्किल को, यहीं पे आके वो एंटरप्रेन्योर बनते हैं। नाउ थर्ड क्या है, in a city of thousand tailoring shop, एक सिटी के अंदर हजार से भी ज्यादा टेलरिंग की शॉप है, ठीक है, टेलरिंग की शॉप है। Gauri is a trailer tailor who stitches the good quality cloth and has a very successful business, ठीक है।
तो देखिए ऐसा नहीं है कि शहर के अंदर बहुत सारे काम होते हैं, मल्टीपल चीजें होती हैं भैया, कि शहर के अंदर बहुत सारे टेलर होंगे, बट गौरी भी एक टेलर है, ठीक है, तो वो भी अपना बिजनेस रन कर रही है, वो भी अपना सक्सेसफुल बिजनेस रन कर रही है। तो ये मिसकंसेप्शन नहीं होना चाहिए कि शहर के अंदर तो बहुत सारे टेलर हैं, ठीक है, तो मैं यार मैं भी टेलर हूं तो मेरे पास तो कुछ यूनिक या स्पेशल है नहीं, तो मैं एंटरप्रेन्योर नहीं बन सकता। तो ये मिसकंसेप्शन है, आप भी बन सकते हैं, ठीक है, बस आपको उसको रिप्रेजेंटेशन अच्छा होना चाहिए कि आप आइडिया आपके पास यूनिक नहीं है, कोई स्पेशल आइडिया नहीं है, बट आपका रिप्रेजेंटेशन अच्छा है, ठीक है। तो ये मिसकंसेप्शन है कि every business idea need to be unique. ऐसा नहीं है कि हर बिजनेस के आइडिया को यूनिक और स्पेशल होना पड़ेगा, ऐसा कहीं भी नहीं एंटरप्रेन्योर बनने के लिए। तो एंटरप्रेन्योर वो भी बन सकते हैं जो कि पहले से एग्जिस्टिंग आइडिया पे काम करें और उनको अच्छे से रिप्रेजेंट करें, ठीक। चलिए आगे क्या आता है हमारे पास, अब यहां पे बताना है write against the option if the business idea is self employment और वेज एम्प्लॉयड। आपके पास ये तीन पॉइंट दिए गए हैं, आपको बताना है इसमें से सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और वेज एम्प्लॉयमेंट कौन सा है, ठीक है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और वेज एम्प्लॉयमेंट कौन सा है। तो cooking in a restaurant, cooking in a restaurant क्या है, आप किसी रेस्टोरेंट के अंदर कुकिंग कर रहे हैं, इट मींस आप उस रेस्टोरेंट के लिए वर्क कर रहे हैं, तो आप क्या हो गए, वेज एम्प्लॉय हो गए। ओनिंग अ क्लॉथ बिजनेस, आपके पास आप क्या है, क्लॉथिंग बिजनेस के मालिक हैं, ठीक है, आप क्लॉथिंग बिजनेस के मालिक हैं, तो आप क्या हो गए, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। Having a dosa selling stall, आपके पास डोसा सेलिंग स्टॉल है कि आप अपने स्टॉल के अंदर डोसा बेच रहे हैं, आप खुद के लिए काम कर रहे हैं, ठीक है, तो ये भी क्या माना जाएगा, सेल्फ, ठीक है। आप दूसरों के लिए काम कर रहे हैं, वहां पे आपको सैलरी मिल रही है, रूटीन जॉब कर रहे हैं, तो वो वेज एम्प्लॉय है। किसी रेस्टोरेंट में कुकिंग करना वो एक वेज एम्प्लॉयमेंट के अंदर है। आपके पास कोई बिजनेस है तो वो भी सेल्फ के लिए है। अगर आपके पास क्या है, कोई स्टॉल है, किसी डोसा स्टॉल है, यहाँ पे कोई फूड से रिलेटेड कोई स्टॉल है, फास्ट फूड से रिलेटेड, तो वो भी सेल्फ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात हो गई। अब यहाँ पे फिर कॉलम मैच करने के लिए आता है हमारे पास कि भाई आपको ग्रोथ, ठीक है, कि कैसे एंटरप्रेन्योर ग्रोथ करते हैं। तो यहाँ पे तीन स्टोरी यहाँ पे भी दी गई है, तो आपको बताना है कौन सी ग्रोथ के लिए फिट बैठती है। देखिए Surabhi has open a five painting store across India. तो देखिए पहले मेरे पास, लेट सपोज मेरे पास एक स्टोर था, ठीक है, मैंने धीरे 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 ओवर अ टाइम मेरे पास पूरे इंडिया के अंदर पांच स्टोर हो गए। तो मैंने अपने बिजनेस के अंदर क्या किया, क्या किया, सिंपल सी बात है कि एक दुकान से मैंने कई मल्टीपल दुकानें बना ली, स्टोर्स बना लिए, तो मैंने क्या किया अपने बिजनेस के अंदर क्या किया बेटा, ग्रोथ किया। तो यहां पे ऑप्शन किससे मैच करेंगे हम, सी से मैच करेंगे, ठीक है, ग्रो करेगा। Now There are many coaching classes in Mumbai. Jacob own one of the she he starting morning batches to attract more student of his class. ठीक है, तो क्या किया भाई जेकब की क्या है कि बहुत सारी there are many coaching classes, Mumbai के अंदर बहुत सारी कोचिंग क्लासेस हैं, तो जेकब भी एक है, उसकी भी कोचिंग क्लासेस हैं, ठीक है, उसकी भी कोचिंग क्लासेस हैं। तो ऐसा नहीं है कि भाई बहुत सारी कंपटीशन में है, क्योंकि जेकब क्या है कि मान लीजिए मेरे शहर के अंदर 20 कोचिंग है, मैं भी कोचिंग पढ़ा रहा हूँ, मैं भी कोचिंग पढ़ा रहा हूँ, तो मैं कॉम्पिटिशन कर रहा हूँ, ठीक है, कंपटीशन कर रहे हैं। और कंपटीशन वाली स्टेज कहाँ पे आती है, जब हम सर्वाइव करते हैं, जब अपने बिजनेस में सर्वाइव करते हैं तो तब हमें कंपटीशन फेस करना पड़ता है। तो जेकब अभी क्या करेगा, कंपटीशन फेस करेगा, तो वो कौन सी स्टेज में हुआ, वो सर्वाइव वाली स्टेज में हुआ, ठीक है, सर्वाइव वाली स्टेज में हुआ। नाउ थर्ड क्या है, Salma has started her clothing line on internet. Salma ने क्या किया, अपने क्लॉथिंग जो कपड़े थे वो उसने ऑनलाइन बेचना चालू किए, तो उसने न्यू बिजनेस स्टार्ट किया है, जस्ट उसने न्यू बिजनेस लॉन्च किया है, तो वो कौन सी स्टेज में आएगी, एंटर वाली स्टेज में आएगी, ठीक है, एंटर वाली स्टेज में आएगी, ठीक है बच्चों, ठीक है। चलिए, तो अगर ये इतने ही थे क्वेश्चंस, यही थे हमारे क्लास में, तो अगर आपने ये क्वेश्चन सारे अच्छे से प्रिपेयर कर लिए और समझ लिए तो आपकी ये यूनिट से जो 3 मार्क्स का या 2 मार्क्स का क्वेश्चन आएंगे आप वो अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारी ये यूनिट खत्म होती है विद क्वेश्चंस मैंने करा दिए, ट्रू फॉल्स करा दिए, आपको स्टोरी वाइज वाले क्वेश्चन भी करा दिए। तो एग्जाम के अंदर जिस तरह से क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते थे वो सारे क्वेश्चंस हमने यहाँ पे देख लिए, ठीक है। चलिए, तो अगली यूनिट बेटा हमारे पास क्या आएगी, जो अगली यूनिट आएगी हमारे पास वो आएगी ग्रीन स्किल्स, ठीक है, ग्रीन स्किल्स आएगी हमारी नेक्स्ट यूनिट, ठीक है। पार्ट ए की, पार्ट ए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स की यूनिट नंबर ग्रीन आएगी। तो ये वाली Entrepreneurial Skills वाली यूनिट खत्म होती है विद क्वेश्चंस। तो अगली यूनिट आपको मिलेगी ग्रीन स्किल्स, जो कि मिलेगी आपको फ्राइडे को, ठीक है, अगली यूनिट मिलेगी आपको फ्राइडे को। फिर इस यूनिट पे भी क्वेश्चंस होंगे, क्लियर। तो अगर क्लास पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दो कि IT 402 की क्लास Akarsh Sir Doubtnut पे पढ़ा रहे हैं, और चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है, क्लास को लाइक शेयर जरूर करो अपने फ्रेंड सर्कल में कि जिनसे उनकी प्रिपरेशन बोर्ड की अच्छे से हो सके, और बता दो कि doubtnut पे स्टार्ट हो गई है IT 402 की क्लास, ठीक है। और प्लेलिस्ट मैं तैयार कर दूंगा, एक प्लेलिस्ट पूरी कंप्लीट कर दूंगा जिससे कि आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो सके और आपको किसी और चैनल पे जाने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि यहाँ पे आपको सब कुछ स्ट्रक्चर्ड प्रॉपर तरीके से बनेगा, यूनिट वाइज मिलेंगे, उनके क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कराता जाऊंगा मैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए और इसको प्रिपरेशन करते रहिए। Bye bye, take care students.